नमस्कार दोस्तों, थोड़ा गहरा टॉपिक है, marriage का टॉपिक है। जिनने शादी कर ली है, जो करने वाले हैं, जिनकी चल रही है, गड़बड़ क्या हो रही है। One wrong thing which is happening in the marriage market, and ये चीज़ आपको डिस्कस करनी है। ये वीडियो बहुत लोगों के साथ शेयर करना है एंड ये गलती ना हो उसका तरीका बताने की कोशिश करूँगा। बहुत ही सिंपल है ये तरीका, बट इजी नहीं होगा। आप बताना कि इजी है, होगा नहीं होगा, सब लोगों के साथ शेयर करना। शादी का जो बंधन में आज के दिन लोग जा रहे हैं उसको बहुत ट्रांजैक्शनल कर लिया। ट्रांजैक्शनल तो हमेशा से था, सब आदमी चाहते थे कि बहुत अच्छी शादी हो हमारी बेटी की, बहुत अच्छा घर हो। बेटे वाले भी सोचते हैं कि भी बहुत अच्छी बहू आए, बहुत अच्छा घर हो। एक लालच दोनों पार्टी की तरफ से हमेशा से रहा है और रहेगा भी। लेकिन आज के टाइम्स में पेरेंट्स को क्या करना है, क्योंकि शादियां आज वाली बहुत फ्रेजाइल हो गई हैं। उसका रीज़न ये है कि your daughter और your son is marrying somebody whom he or she does not deserve, तो शादी नहीं चलती। आप बोलेंगे ये क्या बात कही है, डज not deserve का मतलब क्या है? तो फिर समझते हैं। आप ठीक ठाक परिवार के हैं, धनी ही कह लो अपने आप को, और जो आपका बेटा है उसकी नौकरी चालीस हज़ार की है, तो आप अपनी शान शौकत, अपने फ्लैट प्लॉट घरों को दिखाकर उसकी शादी उस लेवल से ऊपर की लड़की से करना चाहते हैं। उसका लेवल मार्केट में चालीस हज़ार का है। If left to himself only कि भाई तू कर ले किसी से शादी, वो शादी करेगा इस लेवल पे कहीं से, ठीक है, और वहाँ बहुत अच्छी लड़की मिल जाएगी। मैं यहाँ क्लासिस्ट नहीं हो रहा किसी तरह भी, किसको क्या करना चाहिए और नीचे अमीर गरीब नहीं बोल रहा, मैं आपको एक फिनोमेना बता रहा हूँ कि गड़बड़ क्या हो रही है। तो जब वो लड़के की नौकरी चालीस है जो कल को साठ सत्तर अस्सी सौ तक जाएगी, कभी चार लाख पे जंप नहीं मारने वाली। सबका मोटा मोटा ये हो रहा है। पर पेरेंट्स ने कर ली यहाँ पे शादी इस लेवल पे। अब इस लेवल पे भी धन अच्छा है, लड़की अच्छी है, ये है जो भी है, अभी वर्किंग है, नॉन वर्किंग है, सुंदर है, बहुत सुंदर है, बहुत पैसा मिला, परिवार इसका है, वो कॉम्बिनेशंस आप ले सकते हो। मैंने सिंपल सा बता दिया, लेवल ये है, इसका लेवल ये है, लेकिन आपका लेवल ये है, तो ये लेवल कहीं एवरेज करके यहाँ करके आपने यहाँ कर दी। अब यहाँ आप अब आप अपने बेटे का उम्र भर नहीं चला सकते प्रोग्राम, क्योंकि शादी हुई तो अब ये हनीमून में भी जा रहे हैं किधर, मालदीव्स। अरे तनख्वाह तो चालीस पचास हज़ार रुपये की है, नहीं नहीं जाओ, एक बार हनीमून होता है, एक बार शादी होती है। ये खर्चे इतने पाल लेगी लड़की, ये लड़का कभी नहीं इसको सेटिस्फाई कर पाएगा इसके अरमान, और ये भी खुश नहीं रहेगी।
और आप कब तक देते रहोगे? और कई बार तो लालच उल्टा होता है कि यार तू यहाँ से आ रही है तो तू मज़े कराना हमारे बेटे के, नहीं कराते ये वाले सियाणे हैं, झीक लो रो लो, खुल के तो बात करी नहीं ना आपने, या तो खुल के बात करो जी हमारा बेटे के तो स्टेटस ये है, हमारा ये, हमें आपका ये लगता है, अब इसको भी काम करा के इन दोनों का स्टेटस हम ले आएंगे, थोड़ा आप करना थोड़ा हम करेंगे, ऐसा करेंगे तो शायद निकल, ऐसी तो बात करते ही नहीं लोग। ये भी करनी चाहिए, बात करते ही नहीं, प्रिजम्पशंस हैं कि हो जाएगा, अकेली लड़की है अकेला लड़का, फिर वो क्या करेंगे, अब आपको देखो लड़की अकेली है या धनी, अब वो कहेंगे कि भैया हाँ देंगे पर फिर तुझे यहाँ आना पड़ेगा। ये मैं काल्पनिक कथाएं नहीं बता रहा, आप ये देख रहे होते हुए तो लिखें, या आपको ऐसा लग रहा है ऐसा हो रहा है, फिर ये माँ बाप कहते हैं ये क्या हुआ, भैया यही होगा, यही होगा ना। अब लड़का आकर्षित हो जाएगा ऑफकोर्स, कहेगा हाँ जी, किसको बुरा लगता है अपनी पत्नी का पिता जो बहुत सामर्थ्यवान हो, और पत्नी तो आप ही लेकर आए थे, फिर फिर खटपट, फिर यहाँ पे रोना झीखना, फिर फिर ये फिर ममता जाग जाती है माँ बाप के नाम की भी कभी, फिर यहाँ धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, ऐसे क्रिएट किया जा रहा है आज के मार्केट में। सलूशन है अपने स्टेटस के आसपास देखो जो बच्चे का है, शादी आपकी नहीं हो रही उस परिवार से, बच्चे की हो रही है, बच्चे की। और हो क्या रहा है, बच्चे की तनख्वाह चालीस हजार की, आईफोन अस्सी हजार का दे रखा है, चलने वाला मोटरसाइकिल की स्टेटस है उसका, दे उसको गाड़ी रखी है, ठीक है। तो ये सब हम कर तो देंगे, हमारा सबका प्रेम है, सब कहते हैं कि भाई मेरा क्या फ़ायदा क्या, पर आप उसको सस्टेनेबल बेसिस में करो ना पैसा। फिर आप ऐसा करो कि वो फिर चालीस का ना रह जाए और वो कुछ और ग्रेट काम कर ले। नहीं उतना पैसा है नहीं, उतनी अकल भी नहीं है, उतना हम दे भी नहीं सकते, वो करना तो उसे खुद ही है। पर एक बार हम उसे एक स्टार्ट देना चाहते हैं कि भाई देख ले, अच्छा धनी ससुर ला के दे दिया, बाकी तू जाने तेरा काम, यू बी स्मार्ट इनफ। ये खिंचाव है जी, खिंचाव है समाज के अंदर, खिंचाव है समाज में। और उसी तरह मैं देख रहा हूँ लड़कियों के परिवार में, लड़की काम करती ही नहीं है जी, कुछ भी टैलेंट नहीं है, कुछ भी टैलेंट नहीं है। आप सोचते हो कि मैं बहुत अच्छा परिवार ले आऊँ, तो बहुत अच्छे परिवार में प्रॉब्लम क्या है ना जी, लड़कियों को भी मैं बताना चाहता हूँ, राजा के परिवार में भी भेज दी किसी ने लड़की, ठीक है, प्रिंसेस डायना करके, क्या खुश रह पाई? वहाँ उन लोगों ने क्या ट्रीट किया, क्योंकि आपका लेवल ही इतना नीचे, किसी कारण होगी शादी, उनकी अकल मारी गई थी, या आपने बहुत अच्छा सिस्टम को सेट किया, कोई मिल गया एंड आपने वो कर दी, क्या खुश रही रानी? तो कोई और बनी फिर बाद में जाके, क्योंकि you have to be realising कि why the other person is marrying you, just ask yourself. आपको वो अपने आप से पूछना पता चल जाएगा। सूरत आपकी बहुत ग्रेट नहीं है, ग्रेट पर्सनालिटी नहीं है और बहुत ही अमेजिंग मिल रहा है, तो क्या आपके पास बहुत धन है? तो बी वेरी क्लियर कि क्या हो रहा है सिस्टम में, बी वेरी क्लियर, क्योंकि वो जिस बेसिस पे शादी करी जाती है वो बेसिस भी हिल जाते हैं कई बार। कई बार परसेप्शन ही गलत होता है। बहुत कई बार शादियां हो जाती हैं, उनको लगा था कि आप अमीर हो। भाई जब आप किसी के पैसे पे शादी कर रहे हो तो उसको बोल दो जी हम तो आपके पैसे के लिए शादी कर रहे हैं, एक बार थोड़ा प्रूफ सा तो कर दो, बैंक बुक की स्टेटमेंट दिखा के या प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री दिखाकर कि ये एक्चुअल में आपके नाम पे, कहीं ऐसा तो नहीं गिरवी विरवी रखी है किसी और के किराएदार के रह रहे हैं या ताऊ जी की है और आप चाचा जी हैं, ऐसा ऐसा तो नहीं हो रहा कहीं। तो आप बोलेंगे ये हो, ये कैसे पूछें, ये शुरू में पूछ लेंगे, मन में तो है हमारे, पर हम कोशिश भी कर रहे हैं पता करने की। सीधे से पूछ लो ना जाके, हैव that honesty. तो उसमें उसमें वो रहेगा, क्लियर कट रहेगा। शादियां अच्छी चलती हैं जो ऑनेस्टी के बेस पे चलती हैं। भाई हम हमारे पास ये स्ट्रेंथ है, तुम्हारी ये स्ट्रेंथ है, एंड uh, हमार तो तुम्हारी स्ट्रेंथ से हमारी वीकनेस uh, वो हो रही है और हमारी स्ट्रेंथ से तुम्हारी वीकनेस दूर होगी। ऐसा भी हो सकता है। भाई अगर आपके घर में लोगों की हाइट छोटी है, चाहे लड़की वाले हो आप लड़के वाले हो, अगर आपने ऐसे किसी से शादी करी जिसकी हाइट अच्छी है तो आपका खन्ना, खन्ना बोलते हैं, खानदान बोलते हैं, क्या बोलते हैं पंजाबी में, क्या बोलते हैं, वो आगे कुछ बेटरमेंट की तरफ गया, बेटर जीन्स की तरफ गया हाइट में एटलीस्ट। तो क्या गलत है? अपने चीज़ को बेटर करना कोई गलत नहीं है। लालच नेचुरल है, पर शादी ऐसा बंधन है कि इस चीज़ को as a astrologer, as a marital counsellor, as somebody who sees and understands all this things too well, खोल के बोलो ना भाई ऐसा है भाई साहब, ऐसे करेंगे, शादी पे खर्चा नहीं करेंगे, पैसे बचाएंगे, आप भी मत करो हम भी नहीं करेंगे, ये पैसा बचेगा, ये ऐसे करेंगे। खुल के बात नहीं कर रहे। Parents are failing their kids. आज के दिन जो मैरिजेस फेल हो रही हैं उसमें नई जनरेशन की गलती नहीं है, पेरेंट्स की गलती है। ये बोलते ही बहुत भाग जाएंगे, ट्रोलिंग टाइप करेंगे, अरे हमारा क्या ये नहीं निभाते। आप बीज ठीक से नहीं बो पा रहे हैं, वो ठीक से आप लोग का नहीं हो पा रहा है। That is the main reason. I hope ये वीडियो आप लोग को ठीक लगा, अच्छा लगा। मैंने थॉट प्रोसेस थोड़ा डाला आप लोगों का, आप लोग मुझे बताना कि इस पे और चर्चा करी जा सके या इतने में आपको हिंट आ गया कि गड़बड़ क्या हो रही है, वो बताया मैंने। Thank you very much.